संख्याओं का घन व उनकी विशेषता, यानी कि जैसे दो का घन, जब हम दो का घन करते हैं तो दो को हम तीन बार गुणा करके तो क्या आता है आंसर हमारा आठ। इसका मतलब दो का घन हुआ आठ। इसी तरीके से जब हम माइनस चार का घन करेंगे तो माइनस चार का घन माइनस चौंसठ। अर्थात जब किसी संख्या को स्वयं से तीन बार गुणा किया जाए तो प्राप्त गुणनफल उस संख्या का घन कहलाता है। उसके बाद बच्चों हमने सीखा पूर्ण घन संख्याओं की जांच व घन का ज्यामितीय निरूपण। आठ आठ का जैसे हमने इसका आ, हमने घन किया, समान गुणन ये हमने आठ का घन किया, दो इसके गुणनखंड करने पे दो गुना दो गुना दो, समान गुणनखंड का फिर हमने इसमें त्रिक बनाया, अतः आठ एक पूर्ण घन है। त्रिक का मतलब बच्चों घन में जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि हमारे इसमें तीन गुणनखंड का एक त्रिक बनता है इस तरीके से। तो बच्चों एक चीज हमें यहाँ पर ये भी ध्यान देनी है कि जहाँ पर कोई गुणनखंड जब शेष नहीं बचेगा और हमारे त्रिक बन जाएंगे तभी वो संख्या हमारी पूर्ण घन बनेगी। इसी तरीके से बच्चों जैसे हमने बत्तीस का किया, जब बत्तीस के हमने गुणनखंड निकाले तो दो गुना दो गुना दो गुना दो, जब हम इसके त्रिक बनाते हैं, जब हम तीन के त्रिक बनाते हैं, ये देखिए एक त्रिक तो हमारा कंप्लीट बन गया, पर दूसरे वाले त्रिक में हमें अभी एक दो की और जरूरत है। इसका मतलब यहाँ पर पूरे त्रिक हमारे नहीं बने हैं और गुणनफल इसमें शेष बच गए हैं। इसका मतलब है कि बत्तीस हमारी पूर्ण घन संख्या नहीं है। अतः घन वह आकृति है, घन वह वह एक घन एक वह कॉन्सेप्ट है, एक वह एक प्रकरण बोल सकते हैं कि जिसमें हमारे गुणनखंडों का एक त्रिक बनता है। उसके बाद जब हम घन के ज्यामितीय रूप की बात करते हैं बच्चों, देखिए जब हम इस आकृति की बात करते हैं तो बच्चों यहाँ हम देखते हैं कि घन वह आकृति है जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई बराबर होती है। ये देखिए बच्चों, जैसे कि ये घन, इस घन में आप देख रहे हैं कि इसकी लंबाई, चौड़ाई, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों इसमें क्या है, बराबर हैं। ये मैंने आपको पहले भी दिखाया है, है ना बच्चों। तो घन वह आकृति होती है जिसमें लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों बराबर होती हैं। इसीलिए जब हम किसी संख्या का घन करते हैं तो हम उस संख्या को तीन बार गुणा करते हैं। ठीक है बच्चों।
अब हम आगे बढ़ते हैं घनमूल का चिन्ह व अवधारणा। बच्चों, आप वर्गमूल के चिन्ह से परिचित हैं। घनमूल के चिन्ह में क्या होता है, ये हमारा वर्गमूल जैसे बस यहाँ पर हमारा तीन आ जाता है। वर्गमूल के केस में दो दो आ जाता है और घनमूल के केस में तीन आ जाता है। और ये हमारा क्या है, घन है। तो बच्चों अब ये देखिए, जब हम इस घन के भाग करते हैं, जब इसके भागों को हम अलग-अलग करते हैं, तो देखिए सबसे पहले हम इसमें ये देखते हैं इसमें कुल हमारे कितने घन हैं। One two three four five six seven eight nine, nine इधर है, नाइन, नाइन हमारे इस साइड और नाइन इस साइड, यानी कि नाइन लंबाई, नाइन चौड़ाई और नाइन ऊंचाई। तो ये टोटल हमारे घन बन जाते हैं सत्ताईस। अब सत्ताईस घन का हमारा घनमूल कितना होगा? तो बच्चों जब हम इसके भाग करते हैं तो आप देख रहे होंगे कि तीन भाग ऐसे, तीन भाग ऐसे, यानी कि बराबर बराबर हमारे तीन तीन के भाग यहाँ पर प्रदर्शित हो रहे हैं। तो देखिए तीन का घन क्या होता है आप जानते हैं। तीन का घन, जब हम तीन को तीन बार गुणा करते हैं तो तीन का घन क्या आता है, सत्ताईस। और जब हम सत्ताईस घनों का जब हम मूल देख रहे हैं तो हमारा सत्ताईस घनों का मूल कितना है, तीन। इसका मतलब सत्ताईस का घनमूल क्या हुआ बच्चों, तीन। तो इस प्रकार से जब किसी संख्या को, देखिए बच्चों दोबारा वही पुनरावृत्ति हो रही है, जब किसी संख्या को स्वयं से तीन बार गुणा करते हैं तो प्राप्त गुणनफल उस संख्या का घन व वह संख्या उस गुणनफल की घनमूल कहलाती है। ठीक है बच्चों, अब हम आगे बढ़ते हैं। अब है पूर्ण संख्याओं का घनमूल ज्ञात करने की विधि। पूर्ण संख्याओं का घनमूल कैसे ज्ञात किया जाएगा? तो बच्चों इसके लिए हमें कुछ स्टेप्स हमारे होते हैं, उन स्टेप्स को हमें फॉलो करना होता है। तो कैसे फॉलो करना है देखिए, सबसे पहले सर्वप्रथम दी हुई संख्या के अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करते हैं। मान लीजिए हमारे पास कोई संख्या है 27, ठीक है बच्चों, तो 27 के हमें अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करने हैं। हम इसके अभाज्य गुणनखंड निकाल देंगे। तीन नीम सत्ताईस, तीन तिया नौ और तीन एकम तीन। ये हमने, ये हमारा पहला स्टेप हो गया। अब इसके बाद दूसरा स्टेप है समान गुणनखंडों के तीन तीन के समूह त्रिक बनाते हैं। अब हम इसमें देखेंगे जब हमारे 27 के हमारे पास गुणनखंड आ गए तीन गुना तीन गुना तीन, तो हम एक त्रिक बना देंगे, ये हमारा त्रिक बन गया। अब इसके बाद क्या करेंगे, प्रत्येक त्रिक में से एक गुणनखंड लेते हैं, फिर एक गुणनखंड एक त्रिक बनाए तो हमारा एक गुणनखंड आएगा, तो क्या आएगा, तीन आएगा। उसके बाद इन गुणनखंडों को आपस में गुणा करते हैं। पर बच्चों देखिए यहाँ पर तो हमारा एक ही त्रिक बना है तो एक ही गुणनखंड है, पर जहाँ पे जैसे हमारे दो त्रिक बनेंगे या तीन त्रिक बनेंगे तो उनमें से जो गुणनखंड निकल कर आएंगे उनको हम आपस में गुणा करेंगे और गुणा करने पर जो गुणनफल होगा वही हमारी दी हुई संख्या का अभीष्ट घन घनमूल होगा। ठीक है बच्चों, चलिए अब इसको हम एक उदाहरण के उदाहरण के द्वारा हम समझते हैं। 1728 का घनमूल ज्ञात करना है हमें। तो 1728 का घनमूल, सबसे पहले हम घनमूल का चिन्ह लगा के इसको लिखेंगे। उसके बाद फिर हम क्या करेंगे, सेम पहला स्टेप हमारा क्या था कि हमें दी हुई संख्या के अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करने हैं। तो बच्चों ये मैंने यहाँ पर पहले से ही आपके लिए अभाज्य गुणनखंड ज्ञात किए हुए हैं, अभाज्य गुणनखंड निकाले हुए हैं। तो अब हम इन अभाज्य गुणनखंड को ये चिन्ह के अंदर लिखते हैं और साथ के साथ हम इसमें दूसरा स्टेप क्या आता, हमें तीन तीन गुणनखंडों का त्रिक बनाना है। तो यहाँ हमारे कितने त्रिक बने बच्चों, एक दो तीन। तो तीन त्रिक, अब हर त्रिक में से हमें एक एक गुणनखंड बा-, बाहर लेना है, तो दो गुना दो गुना तीन। उसके बाद हमें इन गुणनखंडों को आपस में क्या करना है, गुणा करना है। तो गुणा करके हमारा क्या आएगा, बारह, दो दूनी चार तिया बारह। या इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं कि 1728 बराबर बारह का घन। जब बारह का हम घन करेंगे तो 1728 आएगा और जब 1728 का हम घनमूल निकालेंगे तो बारह आता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि जब किसी पूर्ण घन संख्या का हम घनमूल ज्ञात करने के लिए वह संख्या ज्ञात करनी होती है जिसके गुणा करने पर हमें वही संख्या प्राप्त हो जाए। ठीक है बच्चों, अब हम आगे बढ़ते हैं किसी संख्या को पूर्ण घन संख्या में बदलना। बच्चों, जितनी भी हमारी प्राकृतिक संख्याएं होती हैं, जरूरी नहीं है कि सभी हमारी पूर्ण घन संख्या हो। तो क्या जो पूर्ण घन संख्या नहीं है, क्या उस प्राकृतिक संख्या को हम घन संख्या में बदल सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल बदल सकते हैं। तो देखिए इसको हम कैसे बदल सकते हैं। आइए यहाँ पर हम पहले एक उदाहरण लेते हैं। तिरालीस हजार दो सौ को पूर्ण घन संख्या बनाने के लिए इसमें किस छोटी से छोटी संख्या का गुणा किया जाए कि प्राप्त संख्या पूर्ण घन संख्या बन जाए और उसका घनमूल भी ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहला तरीका हमारा क्या है घनमूल निकालने का? सबसे पहला तरीका है कि दी हुई संख्या का हमें अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करना है। तो देखिए बच्चों, यहाँ हमने इसमें भी मैंने पहले से ही आपके लिए गुणनखंड ज्ञात किए हुए हैं। तिरालीस हजार दो सौ के ये हमारे अभाज्य गुणनखंड हमें प्राप्त हैं। इसके बाद हम इन इन गुणनखंडों को हम तिरालीस हजार दो सौ के सामने लिखेंगे और फिर हम इनके त्रिक बनाएंगे। एक, दो, तीन। अब देखिए यहाँ पे पांच का त्रिक तो कंप्लीट नहीं है। अगर यहाँ पर हमें एक पांच और मिल जाए तो ये हमारा त्रिक कंप्लीट हो जाएगा। तो इसके लिए हमें क्या करना है कि जो हमारा पांच है, जो हमें अभी एक पांच की और जरूरत है, अगर हम इसमें एक पांच की और गुणा कर दें तो ये संख्या हमारी पूर्ण घन संख्या बन जाएगी। तो, तो हम क्या करते हैं इसमें इस प्रकार प्राप्त पूर्ण घन संख्या जब तिरालीस हजार दो सौ में हम पांच से गुणा करेंगे तो हमारे पास क्या संख्या आ जाएगी, दो लाख सोलह हजार। ठीक है बच्चों, फिर दो लाख सोलह हजार का जब हम गुणनखंड निकालते हैं, अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं, तो इसके फिर हमारे पास जो त्रिक बनकर आते हैं दो गुना दो गुना तीन गुना पाँच। तो इन त्रिक में से जब हम निकालते हैं गुणनखंडों को, एक एक गुणनखंड जब हम निकालते हैं तो दो दूनी चार तिया बारह पंजे साठ। तो जो हमारी नई जो पूर्ण घन संख्या है तो उसका घन मूल निकल कर आया साठ। इसके बाद इसी तरीके से हम अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, अगले उदाहरण की तरफ चलते हैं।
तेरह हज़ार एक सौ बाईस में किस छोटी से छोटी संख्या से भाग दें कि भागफल भागफल पूर्ण संख्या बन जाए। इस प्रकार प्राप्त संख्या का घनमूल भी ज्ञात कीजिए। तो पहले क्वेश्चन में हमने क्या देखा था? गुणनफल वाला केस। अब इसमें हम देखेंगे भागफल वाला केस। तो इसके लिए भी हमें वही करना है कि दी हुई संख्या का हमें अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करने हैं। अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करने के बाद हम इन इस संख्या के सामने उन गुणनखंडों को लिख देंगे। गुणनखंड लिखने के बाद हमें क्या करना है? हमें इनके त्रिक बनाने हैं। तो बच्चों, जैसे हम यहाँ से त्रिक हमने बनाया, एक त्रिक हमारा ये बना और एक ये बना। पर यहाँ आप देख रहे होंगे कि ना तो दो के पूरे गुणनखंड है कि दो का त्रिक बनाया जाए और ना ही यहाँ पे ये वाले तीन, इसमें दो तीन है, अभी इसमें एक तीन की और ज़रूरत है त्रिक बनाने के लिए। तो हम क्या देखते हैं कि जो बचे हुए हमारे गुणनखंड है वो क्या बचे? दो गुना तीन गुना तीन, यानी कि दो तिया छह तिया अठारह। यदि हम ये जो अठारह है, क्योंकि इसके त्रिक तो बन नहीं रहे हैं, तो ये हमारे इस संख्या में ज़्यादा है। तो अगर हम इस संख्या को 18 से भाग कर देते हैं तो हमारे पास जो संख्या बचेगी वो हमारी पूर्ण घन संख्या बन जाएगी। तो हम क्या करेंगे, दी हुई संख्या को हम जब 18 से भाग करते हैं तो प्राप्त संख्या हमें मिलती है सात सौ उनतीस। तो सात सौ उनतीस हमारे इन इन गुणनखंडों से बनी है, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस तिया इक्यासी तिया दो सौ तैतालीस तिया सात सौ उनतीस। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार क्योंकि सात सौ उनतीस में ये हमारे पूरे पूरे हमारे त्रिक बनते हैं, इसमें त्रिक बन गए हैं, तो सात सौ उनतीस का घनमूल क्या होगा? इन त्रिक में से जब हम एक एक गुणनखंड निकाल लेते हैं तो तीन गुना तीन बराबर नौ। तो इस प्रकार जो नई पूर्ण घन संख्या है सात सौ उनतीस, उसका घनमूल नौ, अभीष्ट घनमूल नौ है। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से आपने दोनों उदाहरण से समझ लिया है कि गुणनफल वाले केस में और भागफल वाले केस में किस तरीके से हम किसी संख्या को, किसी प्राकृतिक संख्या को पूर्ण घन संख्या में बदल सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, पूर्ण घन ऋण पूर्णांकों का घनमूल।
देखिए बच्चों, आइए यहाँ पर पहले इन कुछ उदाहरणों पे नजर डालते हैं। जैसे हमने माइनस एक का घन किया, घन निकालना आप पहले पिछले भाग में सीख चुके हैं। तो जब हम माइनस एक का घन निकालते हैं तो माइनस एक का घन आता है माइनस एक, माइनस दो का घन आता है माइनस आठ और माइनस तीन का घन आता है माइनस सत्ताईस। क्योंकि हम जानते हैं घन और घनमूल एक दूसरे के विलोम होते हैं, तो माइनस एक का घनमूल माइनस एक होगा, माइनस आठ का घनमूल माइनस दो, माइनस दो का घन माइनस आठ और माइनस आठ का घनमूल माइनस दो, और माइनस सत्ताईस, माइनस तीन का घन माइनस सत्ताईस और माइनस सत्ताईस का घनमूल माइनस तीन। तो इन उदाहरणों पे नजर डालने के बाद यह निष्कर्ष निकलता है कि यदि कोई भी संख्या, कोई भी संख्या ऋण पूर्णांक है तो उसका घन करने पर हमेशा जो उसका घन आएगा वो ऋण पूर्णांक ही होगा और उस ऋण पूर्णांक के घन का घनमूल भी ऋण पूर्णांक ही होगा। आइए इसको अब करके देखते हैं। क्या माइनस तेरह सौ इकतीस बराबर माइनस ग्यारह का घन है? तो इसके लिए वही पहले हम एक हजार तीन सौ इकतीस का क्या निकालेंगे, अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। अभाज्य गुणनखंड निकालने के बाद हम इसके गुणनखंडों को लिखेंगे। तो इसमें एक हजार तीन सौ इकतीस में कितने माइनस ग्यारह आए, तीन। तो माइनस ग्यारह का घन, माइनस ग्यारह का घन बराबर एक हजार तीन सौ इकतीस। तो जब हम माइनस एक हजार तीन सौ इकतीस का जब हम घनमूल निकालेंगे तो इन गुणनखंडों को जब लिखेंगे तो हमारा त्रिक पूरा बन जाएगा माइनस ग्यारह का, और इस माइनस ग्यारह में से फिर एक गुणनखंड हमारा जब बाहर निकलेगा वो निकल कर आएगा माइनस ग्यारह। तो इस तरीके से एक हजार तीन सौ इकतीस का घनमूल माइनस ग्यारह होगा। इसके बाद दो पूर्ण घन पूर्णांकों का गुणनफल का घनमूल। जब दो पूर्ण घन पूर्णांक हैं उनको अगर गुणा किया जाए तो उनका घनमूल कैसे निकलेगा, गुणनफल का घनमूल कैसे निकलेगा। देखिए बच्चों, इस केस में हमारे पास दो तरह की स्थिति होती है। तो देखिए पहली स्थिति क्या होती है, पूर्णांक एक तो हमारा इस स्थिति में होगा कि दोनों के अलग अलग घनमूल में होंगे वो घनमूल के चिन्ह में, और एक होगा कि वो एक ही घनमूल के चिन्ह में दोनों गुणा गुणा किए जा रहे हैं। ठीक है बच्चों, अब दोनों केसेस में हम ये देखेंगे कि दोनों का जो घनमूल निकल कर आ रहा है, क्या वो समान है या अलग अलग है। तो पहले हम इस स्थिति में देखते हैं कि मान लीजिए हमने जैसे ए ले लिया 27 और बी ले लिया चौसठ, दोनों को हमने अलग अलग किया। अब 27 का घनमूल हम जानते हैं तीन होता है और चौसठ का घनमूल हमारा क्या होता है, चार होता है। तो हमने यहाँ पर 27 के घनमूल के नीचे हमने तीन लिख दिया और चौसठ के घनमूल के नीचे चार। तो दोनों को गुणा करने पर क्या क्या प्राप्त हुआ, बारह। तो इस तरीके से इस वाली स्थिति में जब हम दोनों के गुणनफल का घनमूल निकाल रहे हैं तो बारह प्राप्त हो रहा है। अब दूसरी स्थिति में देखते हैं, यहाँ हमने इसमें 27 गुना चौसठ लिखा, फिर उसके बाद हमने इनके गुणनखंड निकाले। यहाँ हमने 27 के गुणनखंड निकाले, तीन गुना तीन, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस, यहाँ तक हमारा 27 का है। उसके बाद दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूनी चौसठ, फिर चौसठ के गुणनखंड हैं। उसके बाद हम इनके त्रिक बनाएंगे। ये देखिए, यहाँ हमारा तीन का एक त्रिक बना, यहाँ दो का त्रिक बना और यहाँ दूसरे दो का। फिर इन त्रिक में से हम एक एक गुणनखंड निकाल लेंगे। तीन गुना दो गुना दो, तीन दूनी छह दूनी बारह। तो बच्चों आपने क्या देखा, इस वाली स्थिति में भी बारह है और इस वाली स्थिति में भी बारह है। तो जब दोनों स्थितियों में बारह आया है घनमूल, तो हम कह सकते हैं कि घनमूल ए गुना घनमूल बी बराबर घनमूल ए गुना बी। ठीक है बच्चों, इसके बाद आगे बढ़ते हैं। परिमेय संख्याओं का घनमूल जिसमें अंश और हर पूर्ण घन संख्या हो, अथवा या फिर यह भी कह सकते हैं कि दो घन पूर्णांकों के भागफल का घनमूल। अभी हमने किया था गुणनफल का घनमूल, अब हम करेंगे भागफल का घनमूल। तो जिस तरीके से गुणनफल में हमारी दो स्थितियां आई, इसी तरीके से बच्चों भागफल में भी हमारे पास दो स्थितियां आती हैं। पहली स्थिति देखिए, पहली स्थिति क्या है, घनमूल ए बटे बी, और दूसरी स्थिति है घनमूल ए बटे घनमूल बी।
तो पहले हम पहली स्थिति को सॉल्व करके देखते हैं, हल करके देखते हैं। मान लीजिए अगर हम a बराबर 343 और b बराबर 512 लेते हैं तो इस वाली स्थिति में जब हम इनके गुणनखंड लिखते हैं 343 का गुणनखंड आता है सात गुना सात गुना सात सात सत्ते उनचास सत्ते तीन सौ तैतालीस। और जब हम 512 के गुणनखंड करते हैं तो ये हमारे गुणनखंड प्राप्त होते हैं। गुणनखंड प्राप्त होने के बाद फिर हमारा अगला स्टेप होता है त्रिक बनाना। इसमें जब हमने त्रिक बनाए, सात के त्रिक में यहाँ हमारा ये ये त्रिक बने। इसी तरीके से हमारे 512 के गुणनखंडों में त्रिक, एक, दो, तीन तीन त्रिक प्राप्त हुए। फिर इन त्रिक में से हमने एक एक गुणनखंड बाहर ले लिया, तो गुणनखंड बाहर निकलने पर हमें प्राप्त हुआ सात बटे दो गुना दो गुना दो, यानी कि सात बटे आठ, दो दूनी चार दूनी आठ। तो पहली स्थिति में जो हमारा घनमूल है वो है सात बटे आठ। आइए अब हम दूसरी स्थिति की तरफ चलते हैं। दूसरी स्थिति में तीन सौ तैंतालीस बटे घनमूल तीन सौ तैंतालीस बटे घनमूल पाँच सौ बारह, क्योंकि हमें दोनों स्थितियों का चेक करना है, दोनों स्थितियों की जांच करनी है, इसीलिए जो संख्या हमने यहाँ ली है वही संख्या हम इनको यहाँ प्रतिस्थापित कर रहे हैं, यहाँ पर रख रहे हैं। सेम 343 का हम गुणनखंड लिखेंगे और 512 के यहाँ गुणनखंड लिखेंगे। फिर वही हम क्या करेंगे, इसमें त्रिक बनाएंगे और त्रिक बनाने के बाद जो यहाँ पर हमें प्राप्त होता है, यहाँ एक त्रिक है सात, और यहाँ पे क्योंकि हमारे तीन त्रिक हैं तो दो दो, दो गुना दो गुना दो, दो दूनी चार दूनी आठ, तो प्राप्त गुणनफल क्या है सात बटे आठ। तो इस तरीके से दोनों स्थितियों में जो हमारा घनमूल प्राप्त हुआ वो सात बटे आठ हमें प्राप्त हुआ है। अतः हम कह सकते हैं कि घनमूल ए बटे बी बराबर घनमूल ए बटे घनमूल बी होता है। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं। गुणनखंड विधि द्वारा दशमलव संख्या का दशमलव संख्या जो पूर्ण घन संख्या हो का घनमूल। तो बच्चों घन और घनमूल एक दूसरे के विलोम होते हैं, ये तो आप जानते हैं पहले से। इसके बाद यहाँ देखिए एक उदाहरण हम लेते हैं जीरो दशमलव छः का घन। जब हम जीरो दशमलव छः का घन करते हैं तो घन तो आप जानते हैं कि किसी संख्या को जब उसको स्वयं से तीन बार गुणा करना है, तो यहाँ हमने जीरो दशमलव छः को तीन बार गुणा किया तो छः छिंग छत्तीस छिंग दो सौ सोलह। अब क्योंकि यहाँ पे हमारे तीन दशमलव हैं तो तीन अंकों के बाद हम एक दशमलव लगा देंगे, तो जीरो दशमलव छः का जो हमारा घनमूल आया वो जीरो दशमलव दो एक छः आया। इसके बाद हम जीरो दशमलव दो एक छः का जब घनमूल ज्ञात करते हैं, घनमूल ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, हम इस दशमलव को हटा देंगे। जब ये दशमलव हट जाएगा तो नीचे एक और दशमलव के बाद जितने अंक होते हैं उतनी जीरो यहाँ नीचे आ जाती हैं, तो ये बन जाएगा दो सौ सोलह बटे एक हजार। फिर हम क्या करेंगे, 216 के गुणनखंड निकालेंगे और 1000 के गुणनखंड निकालेंगे। जब हम 216 के गुणनखंड निकालेंगे फिर हमारा अगला काम क्या होता है, त्रिक निकालना। तो इसमें जो हमारे त्रिक निकलेंगे, दो त्रिक निकल गए, दो गुना तीन और इसमें दो गुना पाँच, तो ये हमारा बन जाएगा दो तिया छः बटे पाँच दूनी दस। तो इस प्रकार दशम जीरो दशमलव दो एक छः का घनमूल हमें क्या प्राप्त हुआ, जीरो दशमलव छः। यहाँ हमने क्या किया था, जीरो दशमलव छः का जो घन है जीरो दशमलव दो एक छः हो गया और जीरो दशमलव दो एक छः का जब हम घनमूल निकाला तो जीरो दशमलव छः। तो इससे ये स्पष्ट हो गया कि घन और घनमूल एक दूसरे के विलोम होते हैं। आओ करके सीखें। अब हम इसी तरीके से आइए एक दशमलव दो का घन घन करते हैं व प्राप्त संख्या का घनमूल भी ज्ञात करते हैं। आइए, ये है एक दशमलव दो। सबसे पहले हम एक दशमलव दो का घन निकालेंगे। तो घन निकालने के लिए बच्चों हम क्या करते हैं, इसको तीन बार गुणा करेंगे। ठीक है बच्चों, जब हम इनको गुणा करेंगे तो 12 गुना बारह एक सौ चवालीस और एक सौ चवालीस में जब हम 12 से गुणा करेंगे तो देखिए क्या आता है, गुणा करके देखते हैं। यहाँ हम 12 के पहाड़े से गुणा करेंगे, देखो शॉर्टकट मेथड होता है ये। बारह चौक अड़तालीस का आठ हासिल चार, बारह एकम बारह चार सोलह का छः हासिल एक, बारह एकम बारह और एक तेरह।
ये आ गया एक हजार तीन सौ अड़सठ। अब यहाँ पे हमारे तीन अंकों के बाद हम तीन संख्याएं तो उसमें तीन दशमलव है, तो यहाँ हम तीन अंकों के बाद लिख देंगे, यहाँ हम दशमलव लगा देंगे। फिर इसी तरीके से जब हम इनका, अब हमें ये एक दशमलव दो का हमें घन तो प्राप्त हो गया है, अब हमें इसका घनमूल निकालना है। तो बच्चों जब हम इसके जब हम इसके गुणनखंड निकालेंगे तो गुणनखंड कैसे निकलेंगे? दो दूनी चार तिया बारह गुना तो बच्चों ये इसके गुणनखंड आ जाएंगे। फिर हम इनको अरेंज करते हैं, हम दो दो को एक साथ ले लेते हैं और तीन तीन को एक साथ। तो ए यहाँ पे पहले हम एक दो का त्रिक हमारा यहाँ बन जाता है, फिर इसी तरीके से दूसरे दो का त्रिक बन जाता है, और उसी तरह से हमारे क्योंकि तीन तीन बार हैं तो एक तीन का त्रिक बन जाता है, ये इस तरीके से। तो बच्चों ये हमारे पास आ गया दो गुना दो गुना तीन, दो दूनी चार तिया बारह। अब क्योंकि ये हमारे पास ये दशमलव में था तो इसको हम इस तरह भी कर सकते थे, ये दशमलव हटा दिया एक और यहाँ पे तीन जीरो, इसके बटे में एक हजार, एक हजार का सॉरी मैं करना थोड़ा ध्यान से स्किप हो गया, यहाँ पे हम इसके नीचे कर देंगे दस गुना दस गुना दस, फिर हम एक दस का निकलेगा तो ये बारह बटे दस हो जाएगा, इसको हम लिख देंगे एक दशमलव दो। तो इस तरह से बच्चों एक दशमलव दो का जो हमारा घन निकल कर आया एक दशमलव तीन छः आठ, और उसी तरह उसका जब हम घनमूल निकालेंगे तो एक दशमलव दो। इसके बाद आती है बच्चों घन का आयतन और उसकी भुजा में संबंध। घन का आयतन, क्योंकि उसकी तीनों भुजाएं बराबर होती हैं तो घन का आयतन बराबर क्या होगा बच्चों? घन वह घनाभ होता है जिसकी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई बराबर माप की होती है। एक घन की भुजा बराबर x और आयतन होता है v। v मतलब आयतन हम v मानते हैं तो v बराबर होगा x गुना x गुना x।
V बराबर x की घात तीन या हम कह सकते हैं x बराबर घनमूल v। तो घन का आयतन उसकी भुजा के गुणनफल के बराबर होता है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि घन की भुजा उसके आयतन के घनमूल के बराबर होती है। मतलब घन का आयतन बराबर घन की भुजा का घन या घन की भुजा बराबर घन घन के आयतन का घनमूल।